अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज हम देखेंगे आलू पराठा की रेसिपी। इन पराठों को आप ब्रेकफास्ट में, डिनर के लिए या टिफ़िन में देने के लिए बना सकते हो। काफ़ी सिंपल सी रेसिपी है और बहुत ही चटपटे से बनकर तैयार होते हैं। हमने इसे बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है, तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसके लिए पहले हम आटा गूंद लेंगे। तो फूड प्रोसेसर में हम डालेंगे दो कप गेहूं का आटा। आप चाहो तो आधा मैदा आधा गेहूं भी इस्तेमाल कर सकते हो। नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से और बस थोड़ा-थोड़ा हम इसमें पानी शामिल करेंगे और इसे घुमा लेते हैं। तो बस देखिए कुछ ही मिनटों में जो हमारा जो आटा है वो गुन चुका है। अब हम इसे एक प्याले में निकाल देते हैं। इसे इकट्ठा कर लेंगे। इसे एकजा कर लेना है और फिर हम इसे ढक कर 15 से 20 मिनट रख देंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। तो बस अब हम इसे कवर करके एक तरफ रख देते हैं और दूसरी तरफ इसकी स्टफिंग रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने लिए हैं पाँच मीडियम साइज़ के आलू और इसे बॉईल करके कद्दूकश कर लिया है, ग्रेट कर लिया है। अब उसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक कटी हुई शामिल करेंगे। चार से पाँच हरी मिर्च बारीक कटी हुई, जितना आप तीखा खाना पसंद करते हैं उतना इस्तेमाल करें। और दो टेबलस्पून भरकर हमने हरी धनिया बारीक कट करके डाली है। कुछ मसाले लिए हैं, आधी टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी टीस्पून Amchur Powder, आधी teaspoon normal red chilli powder, आधी टीस्पून Chaat Masala और पाव टीस्पून अजवाइन लिया है हमने। मसालों की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन मसालों को शामिल कर देते हैं इसमें और नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से। अब इन सारी चीज़ों को ऊपर नीचे मिक्स कर लेते हैं। अगर आपके पास Amchur Powder ना हो तो आप आधे नींबू का रस भी इसमें शामिल कर सकते हो। ये देखिए हमारे पराठे की जो स्टफिंग है वो रेडी हो चुकी है। अब इसे एक तरफ रख देते हैं और जो आटा हमने गूंद रखा था उसे अब हम चेक कर लेते हैं। तो, तो 20 मिनट तक मैंने इसे रेस्ट होने के लिए दिया था। हाथों पर हल्का सा तेल लगा लेंगे और इसे दो मिनट गूंद लेते हैं। देखिए आटा हमारा काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। तो यहाँ मैंने इस तरह से मीडियम साइज़ के आठ बॉल्स बना लिए हैं। दो कप आटे के हमने आठ पेड़े बना लिए हैं और जो हमारी पराठे की स्टफिंग है वो रेडी है। अब एक-एक पेड़ा लेंगे हम, हल्का सा आटा छिड़क देंगे और इसे बेल लेते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने इसे बेल लिया है, इतना काफ़ी है। और जो अब आलू की स्टफिंग हमने रेडी करके रखी है उसे इसमें भर देंगे। बस एक बड़ा चम्मच जो है वो भरकर मैंने इसमें शामिल किया है और अब इसे इस तरह से फोल्ड कर लेते हैं।
ये देखिए हमारे पराठे का जो पेड़ा है वो बनकर तैयार है। इसी तरह से हम बाकी सारे पेड़े बना लेंगे। बस हल्का सा आटा छिड़क कर हमें इसकी पहले छोटी रोटी बना लेनी है और फिर जो पराठे की स्टफिंग है वो हम इसमें रख देंगे। जो पराठे हैं काफ़ी चटपटे से बनते हैं। देखिए मैंने इसमें पराठे की स्टफिंग रख दी है और इसे धीरे धीरे इस तरह से साइड से फोल्ड करते जाएंगे। बहुत ही सिंपल तरीके से हमने इसे फोल्ड किया है। और ये देखिए हमारा ये दूसरा भी पेड़ा जो है वो रेडी है। अब हम हल्का सा आटा छिड़क देते हैं और इसे हल्के से प्रेस कर लेंगे ताकि जो आलू की स्टफिंग है वो बाहर न निकले। और अब हल्के हल्के से हम इसे बेल लेते हैं। बस धीरे धीरे हमें इसे बेलना है। जितनी बड़ी साइज़ का आपको पराठा चाहिए उस हिसाब से इसे बेल लीजिए। हमने मीडियम साइज़ का बनाया है। ये देखिए जो हमारा आलू पराठा है वो बन गया है। अब इसे हम एक प्लेट में रख देते हैं। बाकी पराठों को भी हम इसी तरह से बेल लेंगे और अब इस पराठे को हम सेक लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक तवे को गरम करने के लिए रख दिया है। जब ये अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें पराठा डाल देते हैं। एक तरफ से इसे पकने देंगे और फिर इसे पलट देते हैं। पलट के हम इसके चारे चारों जो किनारे हैं उसे अच्छी तरह से सेक लेंगे। पराठा जो है वो सेकने में ज़्यादा वक्त लेता है, तो इसमें बिल्कुल जल्दाई न करें, वरना जो है आटा जो है वो कच्चा रह जाता है साइड से। तो देखिए चारों तरफ से मैंने इसे सेक लिया। अब हम इस पर घी लगा देंगे, चारों तरफ से घी फैला देंगे और इसे पलट कर इस तरह से सेक लेते हैं। हम दोनों तरफ इसके घी लगाएंगे, इससे जो है वो बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। दूसरी तरफ भी हमने पलट कर घी लगाया है और फिर इसे पलट देते हैं और दोनों तरफ से हम इसे अच्छी तरह से सेक लेंगे। तो देखिए हमारे पराठे पे कितना प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है और ये दोनों तरफ से सिक गया है। अब इसे प्लेट में निकाल देते हैं और जो बाकी सारे पराठे हैं उसे भी हम इस तरह से उलट पलट कर घी लगाते हुए सेक लेंगे। बहुत ही मज़े के बनकर ये तैयार होते हैं और बेसिक Ingredients का इस्तेमाल करते हुए हमने इसे बनाया है। और अब इस गर्मा गर्म आलू पराठा को हमने चटनी, Imli Ki Chutney और हरी चटनी के साथ सर्व किया है। आप चाहो तो इसे टमाटो केचप के साथ भी सर्व कर सकते हो। Imli Ki Chutney कैसी बनाई जाती है इसकी रेसिपी हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगी। रेसिपी पसंद आए तो इसे ज़रूर ट्राई करना और हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए इजाज़त चाहती हूँ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।